नमस्कार दोस्तो अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वावत है। दोस्तो आज मैं आपको ऐसे होस्पिटल लेकर जा रहा हूँ, ऐसी जगा की विजिट करा रहा हूँ, जहां पर 100% मरीज ठीक होकर आते हैं। इस होस्पिटल में अध्रंग, फालीज, लक्वा, पेरलाइसिस, नसोका दर्थ, नसोका बलोकीज होना, स्लिपडिस, दोरा, सुनापन, माईग्रेन, आदी गंभिर बीमारियों का इलाज, एलोपेथिक, आयुरुवेदिक, वेहमेपेथिक पद्धिति से परसिक्षित चिक् किया जाता है, तो ये मैं आपको होस्पिटल की सबसे पहले विजिट करा देता हूं, और ये होस्पिटल, मल्टी होस्पिटल जल्द सुरू होने जा रहा है, यहाँ पर देखिए, यहाँ ये अंडर कस्टक्संग चल रहा है, यहाँ लोगों की भीड लगी है, काफी दूर हरियाना, बंबई तक के लोग यहाँ पर आ रहा है, सभी को 100% यहाँ पर राम हो रहा है, और इलाज भी बहुत सस्ता है, एक बार 100 रुपय का परचा बनता है, यहाँ गेट एंट्री पर आप परचा 100 रुपय का बनवा लीजिए, इसके बाद डॉक्टर देखिए, यहाँ पर इस टाइप से अपने आप ही विजिट करने आते हैं, देखने आते हैं, यहाँ रिसेप्शन पर परचा आ जाएगा, इसके बाद दवाई कैसे देने हैं, सब डॉक्टर सहाब नहीं मरीज के पास जाकर सब देखते हैं, दवाई लिखते हैं, और आपको, अब मैं यह थ होड़ा सा लेडिज वाड, जेंट्स वाड और डॉक्टर सहाब कहां बैठते हैं, यह यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ तो दोस्तों, जैसे ही हम होस्पिटल में अंदर नीचे परवेश करते हैं, तो हमारे यह देखे, इस साइड में यह लेडिज वाड है, यहाँ लेडिज भरती करने की अच्छी सूवीदा है, बहुत साप सफाई है, और बीच में, दोनों वाड के बीच में, यहाँ डॉक्टर सहाब बैठते हैं, जितने इब डॉक्टर हैं तो यहाँ पर बैठते हैं, और इस साइड में देखे, यह हमारा जैंट्स वाड है, यहाँ यह पूर्श वाड है, डॉक्टर सहाब अंदरी आकर यहाँ पर विजिट करते हैं, चेर्मेन सहाब इस टाइप से घुमते रहते हैं, साप सफाई का विशेज ध्यान रखा जाता है, और यहाँ पर कार पार्किंग, बाइक पार्किंग, सब सुविधा उपलब्द हैं, और जल्दी ही यहाँ पर मल्टी होस्पिटल जल्द सुरू होने जा रहा है, देखिए यह डॉक्टर बिरजपाल सिंग नर्सिंग होम, यहाँ जल्दी ही बनने जा रहा है, तो डॉक्टर सहाब से थोड़ी सी वारता लाप कर लेते हैं, डॉक्टर सहाब आप अपने बारे में इसमें मल्टी स्पेशलिश्ट सुरू होने जा रहा है बहुत जल्द ही और सभी तरह की सभी बीमारियों का इलाज इसमें किया जाएगा अभी तो हमारा जो यह नर्सिंग होम है डाक्टर बिरजपाल सिंग नर्सिंग होम के नाम से चला है और यह करीब पचास वर्सों से हमारा पैरलाइसिस जैसी गंभीर बीमारियों का ठीट्मेंट चले आ रहा है पहले वह में था हमारा नर्सिंग होम और उसके बाद अब यह बाहर हमने बढ़ाया है और इसमें जो स्टाफ है हमारा हमारे दो बेटे हैं दो नों एंडी भी एंडी हैं और हमारी दो बहुए है एक बीएचे मेंस है एक जीनम है और भी इस्टाफ जो परसिक्सित इस्टाफ है जिन्होंने ये नर्सिंग होम चला रहा है दोस्तो डाक्टर साब से नर्सो के बारे में बात करते हैं ये क्यूंबलो कीज हो जाती है अधरंग क्यों मारती हैं विस्तार से ओपिस में बैठक में डाली हुए तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना है पूरा एडरास और पूरी डिटेल और मुबाइल नंबर वगएरा मैंने वीडियो में डाला हुआ है आज हम पहुंच रखें एक ऐसे होस्पिटल के अंदर जिसके अंदर ऐसी बिमारियों का इलाज किया जाता है जो डॉक्तर हाथ खड़ा कर देते हैं कि इसका अलाज नहीं होगा और लोग प्रेसान हो जाते हैं प्रेसान होने के बाद में वो अपने मरीज को ऐसी इस्तिति में छोड़ देते हैं और बताने लगते हैं कि इसका कोई भी इलाज नहीं होगा तो ऐसे ही होस्पिटल में आ मैं दॉक्टर बुड़िलपाल सिंग हमारा यह जो नर्सिंग होन है यह पिछले कुछास वर्सों से कारियरत है और यह ग्राम जग्रोली में इस्तित है पहले यह गाउं के अंदर ही था और अब जब से हमारे वो वेटे हैं दोनों एंडीडेस एंडी हैं तो वो करके आए हैं तो उन्होंने फिर यह और पिर यहां चलाया है और हमारे यहां जो है नर्वस सिस्टम की जितनी भी बीमारिया हैं जैसे पैरलाइसिस है पैरलाइसिस को अर्धन लगवा पालिस पक्षागार कहते हैं तो इन सब का इलाज सखलता पूरो किया जा रहा है इसके साथ साथ इनकी और भी कहीं बीमारियां जैसे सुन होना अब देशिय का सियाइटी का का दर्द है इसलिप डिस्क है दौरे पढ़ना है और नर्वस सिस्टम की जितनी भी कमजोरिया हैं कमजोरियों की बज़े से बहुत सी इकद पेशेंट को खड़ी हो जाती है मुझ सब का ट्रीट्मेंट बहुती सफलता पूरो किया जा रहा है और मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूं कि पैरलाइसिस एक कमजीर बीमारी है और ये करक Scout से और तरह से आती है जिसका दी-पी परणे से प्रेनिध्र तक हो जाता है दो प्रेन – इमरे जातक जाता है जो तो उसके पहले सबसेती जुरत करने की जुरत होती इसके जब उसकी पोजिशन नॉर्मल होती है तो उसके बाद उसका ट्रीटमेंट किया जासा है। उससे अलग जितनी भी पैरलाइसिस की बिमारिया है जिसमें प्रेन हम्रेज नाहूद उन उन बिमारियों में हमारा हेंडर परसेंट रिजल्ट है बेशरते हैं समय पर हमारे पास आजाए हैं केवल एक प्रेन हम्रेज वाला जिसमें दिमाज की नस लिके जो जाती है जिसे दिमाज की नस पढ़ना भी कहते हैं वो सबसे घंबीर प्रिस्की की होती है उसका ओल और उपरेशन से अलग कोई है इसलिए इसमें जितने भी बात में है उसका भीप बढ़ने की वज़े वज़े से है अर मैं बिल की वज़े से तो इससे भी एक बीमारी आपके आगा तो इसलिए अब जो है इस फोई एक बीमारी नहीं रखी है कि के वह लेकिये तो इसका लगता हूं के हिसाब से उसी तरह से इसका टेक्मेंट हमारे आप संभाव है और दूसरे हमारा जो है हमारी बड़ी वह बभू है वो पी एचेमेस है और पोड़ी वह है वो भी जी एनम है तो यह सब की देखरेक में चलते हैं हमारा पूरी तरह से तेक्निकली है सभी स्टार्फ प्रेंड है और सभी तरह की अमारे पास सुषवदाय है और इस पेस भी हमारे पास बहुत बड़ा है और अभी जल्दी ही हमारा जो मल्टी स्पेसलिस्ट होस्पिटल वो शुरू होने जा रहा है जिसकी मैंने भी बिल्डिंग आपको लिखाई है और वो मेरे ही नाम से है इसलिए मेरा बहुत स्वाने समय से मेरे नाम से ही पहले नर्सिंग होम चले आ रहा है जो इसलिए मेरे नाम से ही यह अब भी चलत जिल लोगों को पेरलाइस हो जाता है या दरिमार जाती है क्या उनके गुलकोज लगाना होता है देखिए मैंने पहले भी बताया है इसका कि यह सबसे खतरनाफ पोजिशन जो है प्रेनिम ले जो है जिसमें पेशेंट जो है लोग से नहीं खा सकता तो मदबूरी बस उसको ग कर दो केवल नाम ही है लेकिन उसमें जो जीवन रक्षर दवाईया डाल कर और शरीर की ताकत बनी रहे वह दाल को इसमें जाती है तो उससे कोई साइड इफेक्ट उसका है नी कुटे उससे पहले तो पेशेंट की जान बचाना होगा और जान बचाने के लिए हमें कुछ भ पहले पूर्म सवधानिया जैसे प्रोलम ना आया जैसे परलाइस यह आ रहा है तो आज का जो खान करन चल रहा है तो एक आम आदमी को क्या करना चाहिए जिसे के इस तरह की सबस्त्राइब आगे जीवन में ना आए देखिए आजकल जो है सबसे बड़ा क्या है कि आज हम देख रहे हैं कि हवापी साथ मेरे इतना मशीनी करणफ हो चुका हमारे इस पूरे संसार में ये उससे जो गैसे निकल रही है तो वो कहीं न कहीं हमारे मानो समाज के लिए हां निका रहे हैं तूसरी बात हमारे फड़ो में फिल्तों में वीडी साइड पैस्टी साइड इतना दलने लगा कि उनके दिना ना फल पादन संधाव है और ना पचले ना बाले संभाव है तो इसलिए उसमें दालना पड़ेगा तूरु नका कहीं न कहीं असर उसमें घड़ पीन में भी आता है मारा उसे भी एपड़ इनकी लिए कर सकते हैं, तो वो करना चाहिए, तो हमें ज्यादा तर जो है, आज पॉलस्टोल की भी बहुत बढ़ी समझ आए, क्योंकि सारा मशीनी करण हो चुगा है, तो मशीनी करण होने से क्या वागा है, हमारी फिजिकल एक्षिविटीज को कम हुई हैं, तो जो फिजिक परने के लिए, अगर हम नर्वोस से चम तुपे सबसे जो सैलसेट्यू हमारे पाव पैमसे हैं, तो उनको बचाने के लिए हमें सुट और साफ बोलस्टोल रहीत खाना देना चाहिए, और हुमने पेड़ने के लिए हमें ताजी हवा और हलका तो है, ताजी हवा और हावका और सिखनाई नौनवेज और ये बिल्कुल ज्यादे तर अवाइड करना चाहिए कि उसमें हमारा कॉर्टोल मांगा अच्छा, मेरा एक कड़वा कि उससेर कह सकते हैं, जो आज के टाइम में फास्टूड हैं, वो लोगों के मरने में उसका कितना योगदान हैं? यकंवेज बद गलाया है कि इसकी प्राश्टूड नियुक्त कोस्ति पर्शूड में अच्छ्चा कहता रहा हैं, जो इसलिए पास्टूड में इसी तरह कि हैं, कि हमें पता ही नियुक्त के क्या खाता रहें, पहले सिथा खाना था पकोडी खाली, आलूफी, तो उसकी पाल अधिकतर जो फास्टोड का यूज करते हैं बच्चे लोग ज्यादा कर रहे दोस्तों आप लोग जा रहे होंगे यदि आप फास्टोड खाते हैं या फास्टोड का सेवन करेंगे वो आपके लिए कितने हानिकार हो सकते हैं इससे आप लोग की जान भी जा सकती है तो जितना भी हो सके फास्टोड को अवाइड करें और अच्छा भोजन का परियोग करें सुध हवा सुध पानी अधिकतर आप नॉर्मल जीवन ही वैतित करें जिससे आप लोग का जीवन सुख में जिता रहेगा तो मैं थैंक्स करना दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्य बार एक बार होस्पिटल आकर जरूर देखें अपना इलाज कराएं आपको 100% यहां से अराम होगा कोई भी इस होस्पिटल से निराश होकर नहीं जाता यह पूरा एड्रस है मुबाइल नंबर वग बार कोईबगार आपर एक बार